स्वागत है दोस्तों आप सभी का सुजस बुलेटिन में। तो दोस्तों आज हम एक नवंबर से पाँच नवंबर तक की कंप्लीट सुजस पढ़ेंगे और वही पॉइंट देखेंगे जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। और आज की वीडियो में साथ में महत्वपूर्ण प्रश्नों की व्याख्या भी करेंगे जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। तो आपसे एक ही रिक्वेस्ट की जाती है कि आप वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। तो मैं आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ हमारे पहले पॉइंट के साथ। हमारा पहला पॉइंट है आई स्टार्टअप राजस्थान योजना। ये आपको पढ़ाई गई है। अब ये योजना क्या है और क्या नहीं है ये आप सबको पहले ही भी पढ़ाई जा चुकी है, तो आज फिर से आप पढ़ लीजिए। तो यह योजना कब स्टार्ट की गई? 20 अगस्त 2022 को। और इस योजना को स्टार्ट करने का मुख्य उद्देश्य क्या था? स्कूली बच्चे, ग्रामीण व शहरी युवाओं को अपने बिजनेस आइडिया के अनुसार स्वयं का स्टार्टअप बिजनेस शुरुआत करने की सहायता प्रदान करना। तो इसका मुख्य उद्देश्य अगर देखें तो साफ शब्दों के अंदर तो कहा जा सकता है कि स्कूली बच्चा या कोई ग्रामीण और शहरी बच्चा अपने आइडिया के साथ अपना स्टार्टअप शुरू करना चाहता है तो राजस्थान सरकार के द्वारा उसे कुछ अनुदान दिया जाएगा कि वह अपना उद्योग स्टार्ट कर सकती है। और स्टार्टअप राशि कितनी रखी गई है? एक लाख रुपए से पाँच लाख रुपए तक। तो आई स्टार्टअप राजस्थान योजना किसके तहत संचालित की जाती है, कि कौन सा विभाग है, तो यह इंपॉर्टेंट रह जाता है। तो कौन सा विभाग है? सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग राजस्थान सरकार का। एक तो यह योजना कब स्टार्ट की गई, इसकी डेट इंपॉर्टेंट है 20 अगस्त 2022 को। और एक इस योजना को स्टार्ट करने का मुख्य उद्देश्य क्या है कि ग्रामीण और शहरी बच्चे अपने आइडिया के अनुसार स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं तो राजस्थान सरकार के द्वारा उन्हें कुछ अनुदान राशि प्रदान की जाएगी। और स्टार्टअप राशि कितनी मिलेगी? एक लाख से पाँच लाख रुपए तक। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि आई स्टार्टअप योजना कौन से विभाग के तहत संचालित की जाती है? सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग। और इसमें एक पॉइंट है वो भी हम याद कर लेते हैं कि हेल्थ, रूरल डेवलपमेंट जिसे हम ग्रामीण विकास, एनवायरनमेंट जिसे पर्यावरण का विकास, या लाइवलीहुड क्षेत्र मतलब आजीविका के क्षेत्र में एक्सीलेंट काम करने वाले बिजनेस स्टार्टअप को इनोवेशन एक्सीलेंस अवार्ड भी दिया जाएगा। तो कौन-कौन से क्षेत्र के अंदर? चिकित्सा के क्षेत्र के अंदर, ग्रामीण विकास के, पर्यावरण के और आजीविका के क्षेत्र के अंदर कोई भी अच्छा काम करेगा उस बिजनेस स्टार्टअप को एक इनोवेशन एक्सीलेंस अवार्ड भी दिया जाएगा। और इस अवार्ड की राशि कितनी रहेगी वो हम देखते हैं नेक्स्ट पॉइंट के अंदर। प्रथम स्थान पाने वाले को दो करोड़ रुपए और दूसरे स्थान पाने वाले को एक करोड़ और तीसरा स्थान किसी का आ रहा है तो उसे पचास लाख रुपए का अवार्ड दिया जाएगा।
तो आई स्टार्टअप राजस्थान योजना कब स्टार्ट की गई? 20 अगस्त 2022 को। और इस योजना को स्टार्ट करने का मुख्य उद्देश्य क्या है कि ग्रामीण बच्चे अपने स्टार्टअप शुरुआत करना चाहते हैं तो राजस्थान के सरकार के द्वारा उसने कुछ अनुदान राशि सहायता दी जाएगी। और अनुदान राशि कितनी है? एक लाख रुपए से पाँच लाख रुपए तक। और यह योजना कौन से विभाग के द्वारा संचालित की जाती है? सूचना प्रौद्योगिकी एवं संचार विभाग। तो इसमें नोट लगा के एक बात भी थी, वो इम्पोर्टेंट थी कि कोई भी बिजनेस स्टार्टअप अगर हेल्थ, पर्यावरण क्षेत्र और आजीविका क्षेत्र और ग्रामीण विकास के क्षेत्र के अंदर अच्छा काम करेगा उसे एन इनोवेशन एक्सीलेंस अवार्ड भी दिया जाएगा। प्रथम स्थान पर कितने? दो करोड़ रुपए और सेकंड स्थान को एक करोड़ और तीसरे स्थान को पचास लाख रुपए का अवार्ड दिया जाएगा। अब इसके हम लाभ देखते हैं कि राजस्थान सरकार के द्वारा कितना लाभ दे है, वो हम पॉइंटों के माध्यम से पढ़ते हैं। स्कूली छात्रों को दस हज़ार से एक लाख रुपए तक का लाभ दिया जाएगा। वहीं कोई युवा स्टार्टअप करना चाहता है तो उसे पाँच लाख रुपए तक का अनुदान राजस्थान सरकार के द्वारा मिलेगा। और महिला उद्यमियों के लिए जो भी अनुदान है वो दस प्रतिशत आरक्षित रखा जाएगा। और नेक्स्ट पॉइंट है, दूसरे राज्य से स्टार्टअप करने वाले युवाओं को राजस्थान में बिजनेस करने पर पाँच लाख का होम कमिंग स्टार्टअप पैकेज मिलेगा। तो इसमें चार पॉइंट है। स्कूली छात्रों को कितने रुपए से कितने रुपए तक? दस हज़ार रुपये से एक लाख रुपए तक। और युवा स्टार्टअप करना चाहता है तो उसे कितने? पाँच लाख रुपए तक। और महिला उद्यमियों के लिए कितना परसेंट आरक्षित है? दस प्रतिशत आरक्षित रखा जाएगा। और दूसरे राज्य से स्टार्टअप करने वाले युवाओं को राजस्थान में बिजनेस करने के लिए पाँच लाख रुपए का होम कमिंग सपोर्ट पैकेज मिलेगा। तो दोस्तों मैं आशा करता हूं कि आई स्टार्टअप राजस्थान योजना आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। मुख्यमंत्री ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना एक छोटी सी योजना है जो मनरेगा की तर्ज पर चलाई गई है हमारे राजस्थान सरकार के द्वारा। तो इसे हम पॉइंटों के माध्यम से पढ़ लेते हैं। इसकी घोषणा कब की गई? बजट बाईस और तेईस के अंदर मुख्यमंत्री ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना को लागू किया गया। इसके अंदर क्या है वो हम पॉइंटों के माध्यम से देखते हैं कि इसके अंतर्गत जिन परिवारों ने इस वित्तीय वर्ष में सौ दिवस का रोजगार महात्मा गांधी नरेगा योजना के तहत प्राप्त कर लिया गया है, वो श्रमिक इनके लिए पात्र होंगे, उनको 25 दिवस का अतिरिक्त रोजगार दिया जाएगा। तो मुख्यमंत्री ग्रामीण रोजगार और गारंटी योजना कब क्या है कि जो भी परिवार है वो मनरेगा के तर्ज पर सौ दिवस का रोजगार उपलब्ध कर लेता है तो राजस्थान सरकार के द्वारा 25 दिवस का अतिरिक्त रोजगार उन्हें प्राप्ति मिला जाएगा। और इसकी घोषणा कब की गई? बजट बाईस और तेईस में। तो मुख्यमंत्री ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना चलते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। खाद्य सुरक्षा योजना जो इम्पोर्टेंट है, आपको पढ़ाई गई है, एक बार फिर से हम देखते हैं। राज्य के नागरिकों को राशन की सुविधा प्रदान करने के लिए खाद्य सुरक्षा योजना को शुरू किया गया है, जिसके अंतर्गत प्रदेश के गरीब और ज़रूरतमंद लोगों को उचित दर की दुकानों से चावल, गेहूं व अन्य राशन सस्ती दरों से में प्रदान किया जाएगा। तो इसका मुख्य उद्देश्य क्या है कि जो भी राशन लेना चाहते हैं गरीब और ज़रूरतमंद परिवार लोग, उनको राशन की दर उच्च होती है, उन्हें राशन कार्ड के माध्यम से कम कीमत पर वही राशन उपलब्ध करवाया जाएगा। और यह योजना किसके तहत संचालित की जाती है? N F S A, nation food society act के माध्यम से। केंद्र सरकार के द्वारा राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा योजना प्रदेश में नेशन फूड सोसाइटी एक्ट लाभार्थी की अधिकतम संख्या कितनी हो गई थी? चार पॉइंट छियालीस लाख करोड़ होने पर इसे बंद कर दिया गया था। कब बंद किया गया था इसकी डेट जरूर याद रखें, 18 मई 2020 को बंद कर दिया गया था। अब इसे पुनः स्टार्ट किया गया है और कहा गया है कि 10 लाख परिवारों को राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा सूची में जोड़ने की घोषणा की गई और पोर्टल पुनः स्टार्ट किया गया है। एक छोटी सी योजना है खाद्य सुरक्षा योजना। इसमें क्या होता है, इसमें राशन कार्ड के माध्यम से गरीब परिवार को कम कीमत पर राशन उपलब्ध करवाया जाता है। और यह किसके तहत संचालित होती है योजना? नेशन फूड सोसाइटी एक्ट के माध्यम से। इसके अंदर दो पॉइंट थे जो परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। इसे बंद कब किया गया था? 18 मई 2020 को, क्योंकि लाभार्थी की अधिकतम संख्या चार पॉइंट छियालीस लाख करोड़ दर्ज कर ली गई थी, इसे बंद कर दिया गया था। अब नई बजट घोषणा में इसे पुनः स्टार्ट किया गया है 22 और 23 में, और कहा गया है कि 10 लाख परिवारों को राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा सूची के अंदर फिर से जोड़ा जाएगा। तो चलते हैं हमारा नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, सौर कृषि आजीविका योजना। ये कब स्टार्ट की गई? 30 सितंबर 2022 को। अब इसे स्टार्ट करने का मुख्य उद्देश्य क्या है कि किसान अपनी बंजर भूमि पर सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित कर सकता है। अब इसे हम पॉइंटों के माध्यम से देख लेते हैं। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने किसानों को अपनी अनुपयोगी और बंजर भूमि पर सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने के लिए सहायता के लिए सौर कृषि आजीविका योजना को मंजूरी दी गई है। तो इसे कब मंजूरी दी गई है कि कोई भी किसान अपनी अनुपयोगी और बंजर भूमि पर सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने में सहायता के लिए इसे स्टार्ट किया गया है। योजना के अंतर्गत एक ऑनलाइन पोर्टल है जो कब लॉन्च किया गया? 17 अक्टूबर को। इसकी डेट ज़रूर याद रख लेना।
जहां किसान अपनी भूमि या किसान जो भूमि का मालिक है अपनी ज़मीन को सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने के लिए लीज पर देने हेतु पंजीकृत करवा सकता है। तो दो से तीन पॉइंट थे। एक तो इसकी डेट जरूर याद रखना, कब स्टार्ट की गई, तीस सितंबर 2022 को। और इसे स्टार्ट करने का मुख्य उद्देश्य क्या है कि किसान अपनी बंजर या अनुपयोगी भूमि पर सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित कर सकते हैं। और इसके लिए एक ऑनलाइन पोर्टल लॉन्च किया गया है, जो कब किया गया, सत्रह अक्टूबर को। उसके माध्यम से किसान या जो भी भूमि का मालिक है वो अपनी ज़मीन को सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने के लिए लीज पर देने हेतु पंजीकृत करवा सकता है कि हमारे यहाँ पे सौर ऊर्जा संयंत्र लगा दीजिए। तो योजना कब स्टार्ट की गई, तीस सितंबर 2022 को। हमारी नेक्स्ट योजना है मुख्यमंत्री चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना। काफ़ी बार आपको पढ़ाई गई है। इसे कब स्टार्ट किया गया, एक मई 2022 को। इससे पहले राजस्थान में मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना संचालित थी, जिसकी बीमा राशि कितनी थी, पाँच लाख। अब नई बजट घोषणा बाईस और तेईस के अंदर यह राशि पाँच लाख से बढ़ाकर कितनी कर दी गई, दस लाख। और पाँच लाख की अतिरिक्त बीमा राशि एक अन्य योजना स्टार्ट की गई, मुख्यमंत्री चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना, जो कब स्टार्ट की गई, एक मई 2022 को। और इसमें लाभ कितना है, पाँच लाख रुपए तक का निःशुल्क दुर्घटना बीमा उपलब्ध करवाया जाता है। और यह योजना कौन से विभाग के द्वारा संचालित की जाती है, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग, राजस्थान सरकार। इसका नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। इस योजना का महत्वपूर्ण उद्देश्य दुर्घटनाओं के कारण होने वाली मृत्यु या स्थायी अपंगता की स्थिति में आर्थिक सहायता प्रदान करना। नेक्स्ट पॉइंट देखें तो इस योजना के तहत दुर्घटना में मृत्यु हो जाने पर बीमित व्यक्ति के परिवार को पाँच लाख रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी और वहीं स्थायी अपंगता की स्थिति आ जाती है तो उसे डेढ़ लाख से तीन लाख तक की सहायता की जाएगी राजस्थान सरकार के द्वारा। तो मुख्यमंत्री चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना जो कब स्टार्ट की गई, एक मई 2022 को। और इसमें लाभ कितना मिलता है, पाँच लाख रुपए तक का निःशुल्क दुर्घटना बीमा। और यह योजना कौन से विभाग के तहत संचालित की गई है, चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग, राजस्थान सरकार। और इस योजना का स्टार्ट करने का महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है कि शहरों के अंदर दुर्घटना के कारण मृत्यु हो रही है और मृत्यु या अपंगता की स्थिति में राजस्थान सरकार के द्वारा उनके परिवारजनों को आर्थिक सहायता उपलब्ध करवाई जाएगी। अगर किसी की मृत्यु हो रही है तो उसे पाँच लाख रुपए और स्थायी अपंगता की स्थिति आ रही है तो उसे डेढ़ लाख से तीन लाख रुपए तक का अनुदान दिया जाएगा।
सब योजना आपको अच्छे से समझा दी गई है और मैं आशा करता हूं कि आपको अच्छे से समझ में भी आ गई होगी। अब हम चलते हैं जो क्वेश्चन परीक्षा की दृष्टि से महत्वपूर्ण है उसकी तरफ, योजना से हटके। भारतीय वायुसेना और फ्रांसीसी वायुसेना का संयुक्त युद्ध अभ्यास गरुड़ सेवन का आयोजन कहाँ हो रहा है? तो ये गरुड़ सेवन का कौन सा संस्करण है? सातवां संस्करण है। और इसका आयोजन कहाँ पे हो रहा है? ऑप्शन नंबर एक महाजन फायरिंग रेंज बीकानेर के अंदर, ऑप्शन नंबर दो जोधपुर वायुसेना स्टेशन और ऑप्शन नंबर तीन पोखरण फायरिंग रेंज जैसलमेर और ऑप्शन नंबर चार उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर होगा जोधपुर वायुसेना स्टेशन, जहाँ पे गरुड़ का सातवां संस्करण किया जा रहा है, जो भारतीय और फ्रांसीसी वायुसेना के मध्य युद्धाभ्यास है। और नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। फरवरी 2023 में जी ट्वेंटी देशों के प्रतिनिधियों का सम्मेलन राजस्थान में कहाँ आयोजित होगा? जयपुर, जोधपुर, कोटा और जैसलमेर। तो इसका राइट आंसर होगा कहाँ पे होगा आयोजन? जोधपुर में जी ट्वेंटी देशों का प्रतिनिधियों का सम्मेलन का आयोजन होगा। तो इसका राइट आंसर जोधपुर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में मुख्यमंत्री ने जयपुर मेट्रो को किस फेज के निर्माण हेतु वित्तीय मंजूरी दी गई है? Phase two D, phase one D, phase one C या फेज टू सी? तो इसका राइट आंसर होगा फेज वन डी। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जोधपुर में राजस्थान इंटरनेशनल एक्सपो का आयोजन कब किया जाएगा? तो ये आप सबको पता है और आपको बार बार पढ़ाया भी गया है, आपको अब तक याद हो चुका होगा, ग्यारह से तेरह मार्च दो हज़ार तेईस को। और इम्पोर्टेंट है, परीक्षा में छपने वाला क्वेश्चन है, मैं बार बार बोल रहा हूँ, तो इसको ज़रूर याद रखें। तो राजस्थान इंटरनेशनल एक्सपो का आयोजन कहाँ किया जाएगा? जोधपुर में, और कब? ग्यारह से तेरह मार्च को। और अंतिम क्वेश्चन है आज का, वो हम देख लेते हैं। चौदह से बीस नवंबर तक पंडित बाल नेहरू सप्ताह का आयोजन किस अकादमी के द्वारा किया जाएगा? राजस्थान ब्रजभाषा अकादमी, राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी, बाल साहित्य अकादमी या राजस्थान संस्कृत अकादमी? तो इसका राइट आंसर होगा बाल साहित्य अकादमी के द्वारा नेहरू बाल सप्ताह का आयोजन किया जा रहा है। तो दोस्तों आपको अच्छे से एक से पाँच तक कंप्लीट सुजस और साथ में राजस्थान का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए और इस वीडियो की पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर उपलब्ध करवा दी जाती है। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।